दोस्तों, compounding एक ऐसी चीज़ है जिससे आप बहुत ही आसानी से अमीर बन सकते हो। आप अपने फाइनेंशियल गोल्स को compounding के तहत आसानी से पूरा कर सकते हो। आप जितने लंबे समय तक इन्वेस्टमेंट में बने रहोगे, उतना ही फ़ायदा होने के चांस ज़्यादा हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे compounding के पावर का फ़ायदा उठाकर आप भी अमीर बन सकते हो। Power of compounding. Compounding के कमाल को आप इस तरीके से आसानी से समझ सकते हो। माना जैसे कि आपके पास दो ऑप्शन हैं। पहले ऑप्शन में आपको 50 लाख रुपए कैश दिया जा रहा है और दूसरे ऑप्शन में आपको 31 दिनों तक लगातार रुपए दिए जाएंगे। जैसे कि पहले दिन एक रुपये, दूसरे दिन दो रुपये, तीसरे दिन चार रुपये, चौथे दिन आठ रुपये, पाँचवें दिन सोलह रुपये, छठे दिन बत्तीस रुपये। इसी तरह लगातार इकतीस दिनों तक आपको रुपए डबल करके दिए जाते रहें। यदि आपने पहला ऑप्शन लेते तो आप पचास लाख रुपए कैश लेकर खुश हो जाते, तो यह आपकी बहुत बड़ी गलती साबित होती, क्योंकि अब हम आपको compounding का पावर दिखाने जा रहे हैं। अगर आप दूसरे ऑप्शन को सिलेक्ट करते तो compounding के द्वारा इकतीस दिनों में आपका पैसा इतना हो जाता कि आप विश्वास भी नहीं करोगे। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कितना होता। डे वन में सिर्फ एक रुपये, दूसरे दिन दो, फिर तीसरे दिन चार, चौथे दिन आठ, पाँचवें दिन सोलह, छठे दिन बत्तीस, ऐसे ही करते करते आपके पास अट्ठारहवें दिन में एक लाख तीस हज़ार रुपये होते और पच्चीसवें दिन में एक करोड़ छाछठ लाख चौवन हज़ार तीन सौ छत्तीस रुपये होते और इकतीसवें दिन आते आते आपके पास टोटल अमाउंट होता एक अरब छः करोड़ अंठावन लाख सतहत्तर हज़ार पाँच सौ चार रुपये। आप खुद सोच सकते हैं कि कहाँ पचास लाख और कहाँ एक अरब छः करोड़ अंठावन लाख। तो दोस्तों, इसे ही कहते हैं compounding का पावर। इस वीडियो में मैं आपको अमीर बनने के तीन तरीकों के बारे में बताऊंगा। अमीर बनने का पहला तरीका है बिजनेस करना, दूसरा तरीका है इन्वेस्टमेंट करना और compounding के पावर का इस्तेमाल करके खुद को अमीर बनाना। अमीर बनाने का तीसरा तरीका है विरासत में संपत्ति मिलने पर अमीर हो जाना। इस वीडियो में दूसरे तरीके investment and power of compounding से अमीर कैसे बनने के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, आपको compounding का इस्तेमाल करने से पहले यह जानना होगा कि आखिर compounding काम कैसे करती है। आप इसे इस तरीके से समझ सकते हैं। मान लीजिए आपने अपने बैंक अकाउंट में हज़ार रुपये जमा किए और इस पैसे पर आपको दस परसेंट एनुअल रिटर्न मिलता है। एक साल के बाद यह अमाउंट ग्यारह सौ रुपये हो जाएगा। यदि आप इस अमाउंट को बैंक में ही जमा रहने देते हैं तो यह अगले साल बारह सौ दस हो जाएगा। इसके एक साल बाद यह अमाउंट तेरह सौ इकतीस हो जाएगा। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि आपको इंटरेस्ट मिल रहा है। आप इसे री invest कर देते हैं, जिसकी वजह से आपको इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट मिल रहा है। यही compounding रिटर्न होता है। रूल्स ऑफ compounding. Compounding का रूल यह है कि compounding का लाभ उठाने के लिए आपको इन्वेस्टमेंट को टाइम देना होगा। अगर आप यह समझते हैं कि एक या दो साल में आपको compounding का लाभ मिल जाएगा तो यह आपकी गलतफहमी है, क्योंकि शुरू में सालों में आपको जो रिटर्न मिलेगा वो बहुत ही कम होगा।
जब आप लगातार इन्वेस्टमेंट और री इन्वेस्ट करते रहेंगे तो कुछ सालों में आपको compounding का असली फ़ायदा मिलेगा। compounding का सबसे ज़्यादा फ़ायदा आखिरी के सालों में ही मिलता है, इसीलिए जितनी भी जल्दी हो सके उतनी ही जल्दी इन्वेस्टमेंट शुरू कर देना चाहिए। जितना ज़्यादा वक्त तक आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं उतना करना चाहिए। ऐसा करने पे आपको प्रॉफिट होने के ज़्यादा चांसेस होंगे और आप उतने ही ज़्यादा अमीर होंगे। यदि आप म्यूचुअल फंड में एसआईपी करने के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम इस पर भी वीडियो लेकर आएंगे। compounding का दूसरा रूल यह भी है कि आपको अपने इन्वेस्टमेंट पे रिटर्न को भी लगातार री इन्वेस्ट करते रहना चाहिए। अक्सर लोगों की यह आदत होती है कि वो अपने रिटर्न को खर्च कर देते हैं, क्योंकि वह सोचते हैं कि रिटर्न को खर्च करना उनका अधिकार है। कुछ हद तक यह बात सही भी है, लेकिन यदि आप अपने रिटर्न को कमाए हुए पैसे को खर्च कर देते हैं तो आप उसे री इन्वेस्ट करके फिर से कमा नहीं पाएंगे। इस तरह आपको compounding का फ़ायदा भी नहीं मिल पाएगा। compounding का लाभ लेने के लिए आपको अपने खर्चों को कम से कम रखना चाहिए, साथ ही रिटर्न से मिलने वाले पैसों को री इन्वेस्ट कर देना चाहिए। compounding का तीसरा रूल आपको ज़रूर पता होना चाहिए कि छोटे छोटे इन्वेस्टमेंट से भी आपको लंबे वक्त में बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है। यदि आप अपने इन्वेस्टमेंट के रिटर्न को एक या दो परसेंट बढ़ा सकते हैं और उसे लंबे समय तक मेंटेन कर सकते हैं तो आप compounding का बहुत अच्छा फ़ायदा उठा सकते हैं। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए कि आप अभी यंग हैं और आप अभी कॉलेज में हैं। आप अपनी पढ़ाई पूरी करते हैं और 22 साल के होते हैं। 22 साल की उम्र में आप एक जॉब लगती है, इसमें आपकी सैलरी चालीस हज़ार होती है। आप डिसाइड करते हैं कि आप अपनी सैलरी का 20 परसेंट हर महीने एसआईपी के थ्रू इन्वेस्ट करेंगे। आपकी सैलरी के हिसाब से 20 परसेंट आठ हज़ार रुपये होता है। आप किसी अच्छे से म्यूचुअल फंड में एसआईपी स्टार्ट कर देते हैं, जहां आपको एवरेज रिटर्न पंद्रह परसेंट एनुअली मिलता रहता है। दोस्तों, 20 साल बाद आपकी इनिशियल इन्वेस्टमेंट होगी उन्नीस लाख बीस हज़ार रुपये और आपके टोटल इन्वेस्टमेंट की वैल्यू होगी एक करोड़ इक्कीस लाख। लेकिन अगर आपने वहीं पंद्रह परसेंट की जगह थोड़ा और रिसर्च करके इन्वेस्ट किया होता और सत्रह परसेंट का रिटर्न कमाया होता तो आपके इन्वेस्टमेंट की वैल्यू एक करोड़ साठ लाख होती। तो देखा दोस्तों, सिर्फ दो परसेंट की वजह से लॉन्ग टर्म में चालीस लाख का डिफरेंस आ जाता है। compounding का फ़ायदा लेने के लिए आपको जितनी जल्दी हो सके इन्वेस्टमेंट शुरू कर देना चाहिए। आप जितनी कम उम्र में शुरू करेंगे उतना ही ज़्यादा आपको compounding का लाभ मिलेगा। आपको अपने रिटर्न्स को री इन्वेस्ट भी करते रहना चाहिए। अगर आप स्मार्टली इन्वेस्ट करके दो परसेंट भी एक्स्ट्रा रिटर्न हासिल कर लेते हैं तो लंबे समय में आपको इससे बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। ज़्यादातर लोग compounding रिटर्न का फ़ायदा भी नहीं उठा पाते क्योंकि वह अपने इन्वेस्टमेंट शुरू ही नहीं करते। इसी वजह से लोग इन्वेस्टमेंट के नाम पर भी शिकायत करते हैं, जैसे कि 20 साल बाद का समय किसने देखा है, तब क्या होगा क्या पता।
ज़्यादातर बचत करेंगे तो एंजॉय कैसे करेंगे, लेकिन यह सभी सेविंग ना करने के बहाने हैं। यदि आप अपनी इनकम का केवल 20 परसेंट भी बचा के उसे INVEST कर देते हैं तो यह आपको बहुत ही अच्छा रहेगा। इससे आपको compounding रिटर्न का फ़ायदा भी मिल जाएगा और आप प्रेजेंट भी अच्छी तरह से एंजॉय कर पाएंगे। यहाँ पे एक क्वेश्चन ये भी बनता है कि आपको कब और कितना इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। पहले क्वेश्चन इन्वेस्टमेंट कब तक करना है का आंसर यह है कि आप जितने लंबे समय तक इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं करिए और अपने रिटर्न को लगातार री INVEST करते रहिए। दूसरे क्वेश्चन का आंसर यह बनता है कि आपको अपनी इनकम का 10 परसेंट INVEST करना ही चाहिए। यदि आपकी इनकम का 30 परसेंट INVEST कर सकते हैं तो यह आपके लिए बहुत अच्छा होगा। आप अपनी इनकम का 30 percent amount per month invest करने का टारगेट देखने में तो काफ़ी मुश्किल लगता है, लेकिन अगर आप इसे अपनी हैबिट बना लेंगे तो यह फिर आपके लिए कठिन नहीं रहेगा। जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ेगी वैसे वैसे आपको अपने इन्वेस्टमेंट में भी बढ़ाते रहना चाहिए ताकि आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मिले। तो दोस्तों, फ़िलहाल के लिए वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दें और अपनी फैमिली और दोस्तों के साथ भी शेयर कर दें। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल Endless Invest को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे क्लिक कर दें। हम मिलेंगे ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye and take care.